हेलो दोस्तों मेरा नाम है प्रग्या रंजन और आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर फाइफ फूड सेफटी फ्रम क्लास सेवंथ जो चलिए स्टार्ट करते हैं अब फूड सेफटी का मतलब मैं बोलूंगी तो हम फूड तो हम हर रोज खाते हैं मतलब दिन भर में कुछ न कि वह कितना जाधा सेफ एगितना अनसेफ है तो हम चैप्टर में पढ़ने वाले कि फूड सेफटी के बार में क्या के इंपोर्टेंट चीजे है ठीके और क्या के फैक्टर होते हैं जिनके वज़े से जो हम को देखना जै कि आचा जो ओं खा रहें वो सेफ है या ने अच्छे से डेवलप नहीं कर पाएंगी वी गेट दिस न्यूट्रेंस फूड और ऑविसली अमें यह सारे जो न्यूट्रेंस होते हैं जिनको हमने अभी चैप्टर फोर में पढ़ाता न्यूट्रिशन के बारे में यह हमें सारी चीज़े फूड से ही मिलती है जैसे कि थो फोट खाते हैं यह सारी हमें इन चीजों से न्यूट्रिशन हमें यह सारी चीजों से मिलती है फूड फोड़ गविट का मतलब होता है अब्सली सड जाना घंदा मितलब ऐसा हो जाना कि हम उस खाना है ठीक है तो यह फूड स्वाइल सामझ गया होगा आप लग को वट are the factors responsible for food spoilers? अब क्या-क्या factors होते हैं? इनके वज़े से वो फूट खराब होते है तो हम देखेंगे सम्टाइम्स fruits or their skin turns black आपने देखा होगा कोई भी fruits होगा उसके कभी अब खरीते होगे तो घर पाके देखते होगे तो उसके जो skin होती है चिल्के होते ब्लाक हो जाते हैं? बनाना के चल्के कभी कभी किसी स्पोट पर ब्लाक हो जाते है सम्टाफ गिव आउट फोल बाद ओडर बहुत गंदी सी आते हैं अगर कोई चीज़ जाते तो उसकी गंदी सी स्मेल आएगी तो उससे में मालूम पड़ते कि हाँ यह खाने लायत नहीं है अगर कोई skin turn blacks या bad order आया तो हमको समझ महते हैं कि यह हमारे खाने लायत नहीं होती सम्टाइम्स नाच्रोली अविलेबल फूड माटेरियल आ स्पॉल्ड बै रॉंग हैंडलिंग आज वेन आप ओवरकुक्ड और इंप्रॉपरली स्टोर्ड से इन डाम प्लेस ठीक है तो कुछ कभी जो नाच्रोल अविलेबल फूड होता है फूड माटेरियल होता है या तो ट्रांसपोर्टेशन के टाइम अच्छी तरह से हैंडल नहीं किया रहता है एक यूपर एक रखते तो वह जो फूट होते है या वेजिटेबल्स वह दब जाते हैं कई बार तो वह स्पोईल हो जाता है फिर हम जो खाना बनाते हैं वह कभी-कभी ओवरकुक है जल जाता है तो हम वह भी खाने लाइक नहीं बच्छता जला वह कौनी खाना पसंद और उसको अच्छी से स्टोर नहीं किया जाता है जैसे कि थोड़ा वेट मतलब थोड़ा स्लाइटली वेट होता है जगत फोड़ा गीला होता है अगर हमने उसमें कोई भी सावान रखा ठीक कि अगर सपोज मैंने उदर अप आटा रख दिया तो वह खराब हो जाएगा जो कि responsible food spoilage के लिए ठीक है अब यह देखो आपका फेवरेट वड़ा पा और पानी पूरी देख के मज़ा आ गया होगा ठीक है आप बहार जाते हो अपनी दोस्तों के साथ पैमिली के साथ जाते तो आपको यह चीजे दिखते अट्राक्शन होता है आपको बहुत भूख ल बनता है हमें नहीं पता ना वो जो बनाता है वो अच्छी दरी के से गलब यूज करता है कि नहीं या वो अच्छा ओल जिसमें वड़ा जो तलते है वो और यूज करते है कि नहीं पानी पूरी का पानी अच्छा होता है कि नहीं हमें नहीं पता हमें बस टेस्टी लगता है तो we eat लेकिन सेफ है कि नहीं वो हम कभी नहीं देखते तो हमें हमेशा देखना चाहिए कि वो जो हमारी फेवरिट चीजे है वो बनते कैसे है वो सेफ सेफ बनते है भी है नहीं हमें हमेशा देखना चाहिए ठीक है वरिस कंड्स चेंजे ओकरिं फूड मटेरिल फर इंप फूड ब्रूट तर्ण ब्लाक और चेंज टेस्ट मीट बिकम सोर पीनेट बिकम रंस अल्प जो उखनेद अगर अगर आज हमने कोई फूड मटेरिल लाया कल वो जाके अपना कला चेंज कर लेगा या उसमें से गंदी स मिल आने लगेगे या जो पीनेट होते हैं वो मीट चिकन वगरेर वो भी खटे लगने लगते हैं एवन मिल्क होता है वो ऑफट जाते तो खराब जाते है तो वी हमें मालम पढ़ जाता है जिब हम उसको टेस्ट करते हैं तो यह सारी चेंज़े होती है अंदर यह फूड मडे राइस गेहू ये सब जो आते हैं फार्मर्स, प्रोड्यूस फार्म्स वोग अच्छे सब ब fragrance क्या वहिसे दैमेज हो जाते हैं कि उनको अच्छे से स्टोर नहीं किया जाता है क्योंकि उनको ब्लब आपनाए दालते हैं आपको पता है में आपको 21 जब उता यह सिव भाग कोई थे पढ़ों कंटा है तो पातब चिजे हम रखते हैं तो आप कशी आप होगा थीन्हें प्रद्ध्ट में तो यह पहले सिंट नहीं अप्शेशन हुआ नहीं रहते हैं अगर मेपमें और को रियाक्शन होती है और वह चीज़े खराब हो जाती है सम्ताइम्स फूटसफ में गेट स्पोईल ड्यू टू कंटामिनेशन बाइक्रोगानिजम और इंसेक्स फॉम्ट इंसेक्स में चले जाते हैं फिर वह डिवाइड मतलब एक दो तीन भी गए तो वह उनकी अपनी पू पूरा उन पर हमला कर देते है वह उस्पोईल कर देते है खाना वह बू फिर वह भो खाना हम नहीं चाशकते वह चीज़ें आप यह सारी चीजे बीफूड स्पोईलेज का कारण है कि देखो यह इंप्रॉपर हैंदिंग यह अब देखोगे जब फिर गर निक्रा हुआ हु ठीक है नाव फूड हमने अभी फूड स्पॉलिश देखा अब हम पढ़ेंगे फूड वेस्टेज वेस्टेज हमें पता है कि हम बहुत हम इंडियन जो भी जितने भी लोग होते हैं वह हमेशा खाना वेस्ट करते रहती धरूदर ठीक हमेशा ज्यादा लेते और हम खाते नही रॉड मेथेड्स फामिंग लाइक हैंड सोविंग फिट इनडिकवेट थ्रेशिंग इंप्रॉपर स्टोरेज और रॉड मेथेड्स ऑफ इस वेस्टेटिव वेस्टेज वेस्टेज तो वी नू टू टाइप से अभी इसमें क्या होता है यह दोनों में अलग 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 थो हम गरेज में उद रखने जैसे कि फामिंग करते हैं भी छीज फिर और सेल टेज अलग जब सुगाते हैं यह राइस करते थैता है इन एडिकवेट थ्रेशिंग का मतलब होता है जब वो सीट्स को अलग करते हैं वो प्लांट से किस सेपरेटिंग ग्रेंज स्वं प्लांट उसको थ्रेशिंग बोलते हैं वो अच्छे से नहीं करिया किया मतलब वह आधेच सीड उसमें रह गए और बहुत कम इल्ड आया फिर इंप्रोपर स्टोरेज और डॉंग मेंसं दिस्त्रिविशन मतलब ट्रांसपोरेशण गलत तरीचे से किया स्टोड अच्छे से नहीं किये तो यह सारी सीरीसंस होते है कॉंटिटिटिव वेस्ट रहा इसमें इसमें दो बहुत जाधा क्वान्टिटी वेस्ट होता है वे प पूरा जो महनत होता है इतने साल से वो जो बनता है वो सब बरबाद हो जाता है beside much food is wasted as a result of the custom of offering and serving too much food to guests ये तो हमारा सब का common example है कि कभी भी कोई महमनत है even किसी की शादी होती है कुछ भी function होता है तो हम mostly बहुत सारा खाना सब के लिए prepare करते है बहुत सारा खाना हम order कर देते हैं लेकिन पर वो वेस्ट होता है आखिरकर वो वेस्ट होता है had it not been wasted all this food could have met the needs of many others क्योंकि सारा का साना खाना खतम होना इससमों जरूरी क्योंकि हमें लगता है कि कम पड़ेगा तो हम और ज्यादा मंगा के रखते है एक्स्ट्रा के लिए लेकिन वो खाना वेस्ट ही होता है फिर उसको कोई खाता नहीं है तो जादा बेटर होगा तो हम भी खुश हो जाएंगे वह लोग भी खुश हो जाएंगे ठीक है तो यह साह हमारे quantitative westage of foods के methods कि किस किस वजों से यह सब होता है पर हम पढ़ेंगे qualitative westage of food using wrong methods of protecting food excess use of food preservatives over cooking washing the vegetable after cutting them miss handling of fruits like grape and mangoes miss calculation of the time required to transport food from producers to consumers are the cause of qualitative wastage of food तो आपको यह भी याद रखना है what are the qualitative wastage exam में आने के chances हैं तो हम food को protect करते हैं जैसे कि insects से protect करते हैं तो हम insecticides मारते हैं उसमें लेकिन कभी-कभी हम जादा यूज कर लेते तो वह भले ही कीडे में जाते हैं लेकिन वह जो हमारी पैसे सेट्स होती है वह खाने में रह जाती है और वही खाना हम खाते हैं तो इस रॉंग हमारी हेल्थ को इसमें अफेक करता है तो कभी-कभी में यूज कर लेते हैं तो वह खाना खराब हो जाता है जादा यूज करेंगे तो प्रिजर्वेटिव का तो वह खराब हो जाएगा फिर हम कभी-कभी ओवर कुक कर देते हैं फूड को जिसके वाज़ेसे को कोई नहीं खाता है फिर वह अगें वेस्टेज होता है फिर हम वेज जैसे कि मैंने बोला एक रख देना तो वह डब जाएंगे फ्रूट्स तो मिसांडलिंग हो गई फिर अच्छे उस समय पे निश्चित समय पे ट्रांस्पोर्टेशन नहीं हुआ उसके वाज़े से भी वेस्टेज होता है फिर वह लेते नी कंजूमर उनको उन तैम पे नहीं म सब्सक्राइब तो पहला है सब्सक्राइब अपनाने चाहिए जितना आपको खाना है उतना ही सर्फ करो उससे जादा मत करो अवाइड ओवर कुकिंग फूट ओवर कुप मत करो अवाइड थ्रूइंग अवे लेफ्ट ओवर फूड रियूज इन प्रॉपर वे मतलब कोई आप खाना सब्सक्राइब आपने चावल बना लिया रात को बहुत सारा बना लिया तो आप क्या भोलोगे इतना मैंने खा लिया अब इतना मैं फेक देती हूँ इस से अच्छा आप उसको अगले दिन जब सुब आप उठोगे तो खराब थोड़ी होगा चावल एक ही दिन कर रात का ही रहेगा तो इतना खराबने होगा उसको आप वापस फ्राइब करके आप यू कैन री यूज और खा सकते हो ठीक है वेस्ट करने से अच्छा बाए ओल्ली अज मच ग्रेइन वेजिटेबल फ्रूट्स मिल्क एक्सेटरा आप सिंगल परसन हो तो आप उतना ही ख अच्छा मेथड यूज करो अच्छा मेथड यूज करो तो खराबने होगा चेक दिस पारी एक्सपारी डेट ऑफ बॉटल कान पांग फूड उन्स विदिन दाट ताइम सबसे इंपरने चेक करना किसी भी कोई बीचीज अब खरी तो सबसे पहले चेक करो अगर उसकी एक् पर नहीं खाप होगे तो फिर अगेन वह बेस्ट हो जाएगा तो भी यू शुड अल्वेस चेक देट एक्सपारी डेट इत अल्दी फूड देट यूज कैन सबसे जितना अपने लिया है आपने पर उतना पूरा खतम कर लो वेस्ट मत करो ठीक है तो 6th in October होता है हमारा वर food storage and preservation food storage का मतलब होता है we store food preserve करके रखते उसको ताकि हम बाकी यूज कर सके आगे जैसे कि अगर मैं mango like आचार आम का आचार हम हमें हमारे साल में एक ही बार आता है तो हम उसको मम्मी हमारे सारी आचार बना के रखते है mango के पिकल से ऐसे जो ऐसे जो फूट्स होते जो सीजनल food food фru چotया उनको हम store करते है उसकि के तो वह हम store करके रखते थाकि ताकि हम को साल बहर रुसका से तो अःटी थे तो हम उसको फूट्च बुलत एखते है यूच रखते रखते है Sure we have learned about various methods of safe storage of food like freezing we freeze कर करकर रखते थाकि वह न खराबनाः जैसे कि अगर मैं बाह बाह बात कर में रखते था कि उसमें बाहर की चीज़े नास जा सके इंसेक्स अंदर नहीं ग्रो कर सके ठीक है तो इस डिस डिफेंट मैथर्ड प्रिवेंट ग्रोथ ऑफ माइक्रो और इस वज़े से हमारे खाना जो वह स्पोईल करने से बच जाता है नेक्स आता है हमारा फूट प्रोटेक्शन फूट प्रिजर्वेशन प्रिवेशन प्रिवेंट्शन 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 प्रि तो इसको पॉइंट वोड चला गए ठीक है तो क्या मैंने बोला इधर कि हम ऐसे कुछ चीजों को प्रिजर्व करकते हैं चोल कर रखते हैं ताकि हम उसको लंबे समय तक उसको बचाया है तो इसको फूद प्रिजर्वेशन कहते हैं तो इसको बोटल्स मिल्क को अच्छे से फ्रीज में स्टोर करते हो जितने भी वेजिटेबल्स हो गए उसको आपने किसी किसी चीजों को एक पैक करके तक ही कोई माक्रोबिल ग्रोथ नहों सके अच्छा दरीका है फूड को स्टोर करने का नेक्स्ट है हमारा इंपॉर्ड मेथओड विच ओफूड प्रोटेक्शन ही बहुत इंपॉर्टेंट है क्या-क्या मेथड़्ड होते हैं प्रोटेक्ट करने के लिए फूड़ी आपको पूरा चार्ट याद करना है ठीक है पहला है फ्रीजिंग पहला है फ्रीजिंग बायोलोजीकल और केमिकल रियक्शन इंपूड मर्टिटिल अट लोट टेम्परचर जब हम किसी भी खाने पीने की चीज़ों को फ्रीज करते हैं या मतलब हम उसका टेमपूश्य कम करते हैं तो जो चैमिकल रियक्शन होते है वो जाते हैं ठीक है केम के कंडिशन में रहेगा या यह जो हमारे किचन में यूज होता है ताकि हम किसी भी जो हमारे फुट मट्रियल होते हैं उसको कम टेमपरेचर पर स्टोर कर सकें नेक्स में प्रेट हो गया स्मोकिंग इसको अम ड्राइंग भी कह सकते हैं ठीक है फुट इस प्रिजर्ब विश्ट है इसको ड्राइं मन ईसको लाइकरते हैं ku5umin फॉसपाइड की अलिमीनियं फॉसफाइट अलिमीन फॉसफाइड हू स्मोकिंग के लिए नेक्स यूसमी इस विससाइड स्याध संमिलें मीलें को यूँस इस प्रेड योनी बैक कंटчто अलिकों गोनी जो ने ती कश नुझ एक आए पटके लसे पॉक्स पेडियोओ हमको पहते है वह उस्पे लगते है एक रुटारी प्रुक्रध पर किमिकल होता है यह ते लगते ह歌ammen सिस्थये धहां मड आ होने तदसी फिल्ट्री तफिली चेसाम पीदी अनिश्थ पर क्रते है है तो जो nitrogen gas होता है हो हमारे chips के packets होते है यह कम बोलते है की 80% one होता है तो वह fait in its nothing but nitrogen gas hills कि ए सब्सक्राइब करें लगते हैं दाक्क वो जो potato chips होते है वेसे साफ उते है वह लंबे समय थGe अंदर सेफ हां कम Pep那我們 तो किए प्रिवेंटीग देपर फणकास पहें प्रब्रेशन कोपी आशे करेंशिक घंब कने तीपिस प्रेशन प्रπरिजर वेटक्राइब 2 तनसक्राइब ही 50 प्रिचराल वेट्ब कैटन धन्ल गेंगर करेंग स्थे गविंच केंगेर फील्टीड यार यह पाताए होते हैं लिए अविलेबल होते है नेचर में तो चिचर तो एम नमग डालते अंक्यों जाम है में प्रेजल करने के लिए अप्रेजया कम हैский करने के action पर आते है हमारा chemical preservative, acetic acid जो कि हम Chinese में ही उसकरते हैं, mostly vinegar, citric acid, sodium, benzoody, सारे chemicals हो गये and some nitrate and nitride salts are some example of chemical preservative, they are used in sources, jellies, jams and pack ready to cook vegetables and ready to cook eat foods etc this preservative help keep the food safe for a long duration, तो यह हम चीज़े use करते हैं यह सारी chemical sources में, jellies में फिर जो package food होता है, vegetable जो अभी आ मार्केट में तो बहुत कुछ आगया है कि जो ready to eat बस हमें उसको पानी डालके हम खाते हैं तो यह सारी चीज़े उसमें डालते हैं ताक यह लंबे समय तक टिक सके फिर आता है हमारा irradiation और pasteurization, irradiation का मतलब होता है in the method food is exposed to ionizing radiation such as high energy electrons emitted by accelerators X-ray gamma rays emitted by radioactive species etc. तो यह method में क्या होता है जो food होता है उनको हम उन पे से energy and electrons यह emit करते हैं जैसे कि X-ray गामा rays हो गया हम उसको पास करते हैं this process destroy the microbes, insects etc. तो जो अंदर insects, microbes होंगे तो वो उस rays के वो मर जाएंगे वो डिस्ट्रॉय हो जाते, self life of fruit increases due to increasing in ripening period ripening का मतलब होता है उसको पकना अगर जाधा देर तक पका हुआ रहेगा तो जो उसका self life होगा मतलब कितना देर तक टिकेगा वो भी इंक्रीज होगा अभी तो mostly markets में हमें पता है vegetables को जल्दी पकाते है पकाने के लिए इंजेक्शन मारते है तो उसका self life जाधा देर तक नहीं होता और वो हमारे लिए suitable भी नहीं होता तो हमें वो fruits को जितना जाधा उसका पकने का समय जितना अच्छा से वो पकेगा उतना जाधा देर तक वो ठीकेगा अच्छा से लांबा टिकेगा इस अच्छा प्राइटो प्राइटो जितना निकलता है उसके टॉप लेयर से तो स्प्राउटिंग बोलते थीके तो वह अगर हमने ओनियंस याव इसमें पॉरेटोस में रोग दिया अगर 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 यह स्लो हो गया तो वह उसकी से लिए भी जाधा हो जाएगी फिर नेक्स आते हैं हमारा पेस्टूराइजेशन दिस में वाज हीटिंग दा मिल्क और अदर अदर सिमिलर फूर्स अप्टू अप्टू अस्टें टेंप्रेचर जैसे कि मोस्ली हम मिल्को ऐसा गरते हैं उसको एट्टी डिग्री से मतलब ज्यादे आपको याद रखना पड़ेगा नेक्स आता है हमारा फूड अडल्टरेशन और यह आज कल बहुत होता है इस वेरी कॉमन प्रॉब्लम अडिल्टरेशन का मतलब होता है मिलावट ठीक है और यह बहुत गलत होता है ऐसा नहीं करना चाहिए पूर और रिच इंडेंजर बाइद फूड अडल्टरेशन हमको नहीं पता वह क्या-क्या मिलाते है किसी भी फूड में तो लगता है कि हां भाई हम तो सेफ फूड खारे लेकिन ऐसा नहीं होता अब अगर मिलके एंग्जामपल लू तो मिल्क में क्या-क्या चीज़े मिला बॉटर होता है तो यह गलत है ना हमें तो इतना ही मिल्क मिल रहें पर पैसे हम पूरा दे रहे हैं इसको हम अम एडलतरेशन बलते हैं मिलावत होता है थीक है तो जो मिल्क में प्रोतीन होते हैं मिल्क होते होते हैं तो इससे हमारी घ्याथ कहत्रें होती है different types of adulterants affect our health in different ways प affect the functioning of some organs if consumed over a long duration of time or even cause cancer तक भी हमें हो सकता है तो बहुत गलत होती है जिसे कि abdominal pain खराब हो जाना poisonous हो जाना बहुत सारे chemicals भी उसकरते डालते हैं तो यह सारे हमारे कुछ organs होते हैं जो function करना ही बंद जाते हैं अगर हमने इनको लंबे समय तक लिया हमको तो लगता है कि हम सही पी रहें लेकिन सही यूज करें सही खा पी रहें लेकिन इस डेंजरेस और यहां तक कि हमें cancer होने के भी chances हो सकते हैं कि के ना हूँ ऊधिल्टरेट एशे कांवस होते हैं तो पहला है रिमोवर आप समझ इंपोर्टेंट कंपणने कोद इंग्सांबल रिमोवरर ऑं पार्ट कॉंटेंट पीज अफ मिल्क सब्सक्रीजी निचल दाल दे लिए बंद आखली हो निकाल दे ते कर्दम के रिएख क उनकी इंपोर्टन चीज़े होते हैं निकाल लेते हैं और हमें दे देते हैं mixing of low quality in edible or cheaper material or harmful color with food हमें पते हैं हम mostly वह चीज़े लेते हैं जो हमें attractive देखे अगर हमें apple ये tomato की बात करूंगे तो अगर वह जितना लाल होगा हमें लगता है उतना अच्छा है लेकिन हमें नहीं पता अंदर कैसे हैं अंदर का में नहीं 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 पता तो हम फूड कोलर मुस्ली यूज होते हैं तो उससे भी quality खराब होते हैं mixing of some harmful materials like small stones, pine sand, iron fillings तो ये सारे कितने dangerous होते हैं अगर अगर पेट में जाये तो हमारा क्या ही आलोगा यूरिया, dung of horse तो क्या-क्या डालते हैं तो अब बताओ ये सारी चीजे हम जब खाते हैं तो अब बताओ ये सारी चीजे हम जब खाते हमें क्या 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 चीजे हैं तो इस太remos packed is very important you can try at home also तो तो आप test ुया अगर अगर आशा हुआ तो आप गल शकती होते हैं तो पहला हमारा food material milk उसमें unterwegs को about air use में योज़रे आथ में जब चाहते हैं तो Minh य तो शुल्ग में अगर हमें जानना है की वो उसमें हैं तुम क्या करेंगे put a drop of milk on a glass side and slightly incline it to spread that ND इसको इनकलाइन करने तो तेड़ा करेंगे तो फिर हम उसकी ड्रॉप को देखेंगे इसका एक डाइग्राम दिखा दिखा दिए और अगर ऐसा हुआ वह एकदम गाड़ा एकदम डाक तो मतलब हमारा मिल्क प्योर है लेकिन अगर यह ऐसा लाइट हुआ जहां डाक नहीं ही दिखा तो मतलब इसमें पानी मिला गया है संजे तो आप घर पर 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 प्रफॉर्म कर सकते हों डेक सकतर singular चिलि पाउडर flaming घिकर ने जो हमें हमारा अवेलेबल चिली पाउडर उसमें हम बीकर में डालेंगे फिर में पानी डालेंगे हाफ ऑफ बीकर श्टर इन लीव अंडिस्टर्ब फोर वाइल आपको मिलाना है और रख देना है इस सीन सेटल एट बॉटम ऑफ बीकर इट मस् अट विद ब्रिक डस अगर वो गयर आपका उसमें प्रेजंटे जसे कि यह देगो उपर उपर रहा तो में प्योर है लेकिन अगर नीचे आके सेटल हो गया तो मतलब उसमें जरूर ब्रिक दस मिलाया होगा तो इस आप मालूम बढ़ोगे कि यह कितना आपका जो समाने वह अदल्टरेटेड है ने नेक्स हमारा तर्मरीक पाउडर जिसको में हल्दी जिसको हम करना है शेक करने के बाद उसमें हम डालेंगे अगर मिक्षर पहले तो जब हम डालते हैं यह हल्दी और पानी तो इट बिकम्स रेड लेकिन जब हम एच्सियल डालेंगे तो वह जो रेट कलर डिसापेर हो गया अगर डिसापेर नहीं हुआ तो मतलब मिटा नाइज यलो प जब हम तो मतलब आपके में आपके इसमें प्रूट नहीं चिपके तो मतलब आपका रावा प्योर है तो यह सारे चीजे करके यूंच तेस्ट अडों ऑल्वेस रमेंब्स ने कमिकल्स रिटेज निग्ट तो में ठीक्टिव एंट जब जाए और आपके जब जाए ट्राइ लोग उसको खरीदे और टेस्टी भी लगे मिल्क वेंडर्स आड यूरिया तो अपेस्ट अपेस्ट आफ हायर फाट कॉंटेंट ज्यादा फाट दिखे जादा गाड़ा यूरिया डालते ताकि वो मिल्क जादा फाट दिखे तो बट इस रॉंग शॉप की बस चेंग शेंग कर देते हैं ताकि उनका बुछ लॉस्ट ना हो लेकिन हमारे लिए तो बहुत बड़ा लॉस्ट होता है ना वह नेक्स्ट हमारा केल्शियम काबाइड और केमिकल सायुज तो में फूट्स लूप मोर अट्रक्टिव काबाइड जो हम यूज जो यूज करते हैं फूट्स को वह हमें मालूम नहीं पढ़ता हम अच्छे से पीते हैं उसको लेकिन हमें क्या बता यह सारी चीज़े होती है तो हमें इससे बज़ के रहना है ताकि हम सेफ रहे सुरक्षित रहे तो यह हमारा था चाप्टर फिफ फूट सेफटी यूश्ट भी वेरी केरफुल आप क्या हाते हो क्या प्रिते हो ठीक है आई होप आपको पूरा वीडियो समझ में आया होगा कुछ भी नहीं समझाओगा तो आप मुझे क्यमेंट सेक्षिन पर कोश्चन पूच सकते हो मजा आया होगा तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों के साथ शेयर करना और अगर चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो फटाक सिदाके सब्स्राइब कर लेना थैंक्यू